ध्यान मूलं गुरूर मूर्तिही, पूजा मूलं गुरूर पदं, मंत्र मूलं गुरूर वाक्यं, मोक्ष मूलं गुरोह कृपा यस्माई नतह संपूर नह ब्रह्मान भवती तस्माई जान निधानम सुर्तरू समान पूज्य स्वामी वर्यम तथा अत्र उपस्तितान अतिथी वर्यान आगंतुकान ममप्रिय मित्राणी सर्वेभ्याह गुरू परवणह आचारेकुल परिवारस्य हिर्दतय हार्दिक्यह स नहिस्वत भवेत गुरू कृपाम विना भव सागरात उधारम असंभवं गुरू हु सिख्षकह अध्यापकह आचार्यह वा एतेसु विबेदह अनावश्यकह यावत जान दातु हु चर्णेसु असमाकम स्रद्धा भवेत तावत जान मृतस्य वरिष्टी भवतेवेह य यतो ही स्रद्धा वान लवते जानम स्रद्धा हीनाय गुरू किर्पा दुरलभा यतो ही मूरक हिर्दै नचेत जो गुरू मिलाई बिरंचीसम अर्थात यदी स्वेम परंपिता ब्रह्मा देवो पी गुरू हु भवेत तदा पी मूर्खाय जान बोधम कठिनम अतह आज्य पालनम अनुशासन पालनम तथा गुरू चर्णयोह अगाच्रधा अनिवारिय पूज्यपात गोश्वामित तुल्षिदासेन अपी उक्तम मातु पिता अरुगुर की बानी बिनही बिचार करिये सुभजानी तथा इव आज्या ही गुरू नाम अविचार निया मित्रानी अध्यतनिय दिवसह अस्माकम भारतिय समाजे एक अस्याह परंपरायाह प्रतीकह एव अस्माकम देशे अनेके राजवंसाह बहु लंब कालाय सासनम कृतवंतह तथा भी गुरू पूर्णी मायाह पर्व यथा मंडित एव एतत कथनम पुष्टिम करोतियत भारतियस्मिन गुरोह स्थानम सम्माननिय एव यह यदा स्वामी वर्येन गुरू विसे केचन वारता उक्तम यह एकेनम मित्रेन प्रिष्ठम वास्तविकह गुरू कह तदातु सम्यग उत्तरम नमया दत्तम किन्तु अध्य स्ववान्य ददाम्य तस्यो उत्तरम भावताम मनहसु अपी एसह प्रस्नम्भवती चेच्छुयतां बेदाह क्रियते पसु मानवयोहो येन, चलनम पाठ्यते जीवन पथी येन, पाठं कार्यते धैर्यताह येन, पथी चल्यते सदा सहयात्रिवत येन, यस्मै नतह भूयते आद्रेन सिरह, तस्मै वदाम्याहं सहगुरु वास्तविकाह सहगुरु वास्तविकाह, अतह एतत असंभ्य आवस्यकम्यत वयम मातुहु पितुहु गुरोह चा त्रिवेन्याह स्वजीवनम साफल्यम कुर्मे तदैव गुरु पूर्णी माहा आननोचवा सार्थकाह भविश्यती धन्यवाद हाँ आएए इस योग के महातीर्थ और भारतवर्ष के अनूठे आध्यात्मिक संस्थान में गुरु सत्ता के अत्यंत सन्निकट उनके अनन्य जो शिश गण हैं उनमें जो अग्रणी हैं वो मंच पर दो महाभुवतियां विराजमान हैं उनमें से प्रथम को हमा मंत्रित करते हैं पूज्या साध्वी देव माईजी को वो गुरु महिमा पर अपने श्री मुक्ष से आपको सुन्दर सदुपदेश प्रदान करेंगी साध्वी देव माईजी ओम यहाँ उपस्थित आच्यारी कुलम पतंजली गुर्कुलम वैदिक गुर्कुलम वैदिक कन्या गुर्कुलम के दूरस्थ प्रांतों से समीपस्थ प्रांतों से आए हुए सभी अभिभावक गन का मैं हार्दिक अभिनंदन करती हूँ परंपुज्य श्री स्वामी जी महाराज इवं आचारी श्री के द्वारा आचारी कुलम रूप यह जो एक छोटा सा पोधा कुछ वर्ष पहले आरोपित किया गया था आज वह कितना भव्य रूप ले चुका है इसके आप सभी शाक्षी है परंपुज्य महाराश श्री ने इसका नाम करन आचारी कुलम किया श्रेष्ठ आचारियों के द्वारा संचालित यह कुल यह परिवार विशेश हम देख रहे हैं कि शिग्रही भविश्य में श्रेष्ठ आचारियों का कुल होने वाला है यहां के सभी विध्यारती श्रेष्ठ आचारियों के रूप में परिनत होने वाले हैं निर्मित होने वाले हैं जो नकी स्वयम अपने जीवन को आलोकित करेंगे ज्यान प्रकाश्य से अपीतु हमारी शुब कामना है, हमारी मंगल कामना है, कल्यान कामना है, कि वो अपने जीवन को ही दिव्यता से, शुब कर्मों से, शुब भावनाओं से न केवल सुर्भित करेंगे, अपीतु पुश्पित पल्लवित करेंगे, केवल भारत को ही नहीं संपूर्ण विश्व क को चमत कृत करेंगे इन्हीं शुभाशाओं के साथ मैं आमंत्रित करती हूं पुझ्य स्वामी श्री परमार्थ देव भ्राता जी को और आप सभी से निवेदन करती हूं कि हमारे बीच में शिग्र ही परंपुझ्य श्री आचारे श्री भी उपस्तित होने वाले हैं उन सभी का भी आशिर्वाद हम सबको प्राप्त होगा ओम श्रम हमारी श्रधेया पूजिया भगनी साथवी देव मैं जी का और मंचस्थ आचारी कुलम के मान्नी निदेशक महोदया और हमारी प्राचारिया भेंजी जिन से सभी बच्चों को मात्रिवत पित्रिवत सनेह मिलता है मार्ग दर्शन मिलता है जिनके सनेह में मार्ग दर्शन में हमारे आचारी कुलम के बच्चे बालक और बालिकाएं बहुत ही तेजस्वी और ओजस्वी हो रहे हैं समर्थ गुरुवों का सानिध्य कंकर को शंकर बना देता है संपुन विश्व का जो सांस्कृतिक पतन हो रहा था जो चारित्रिक पतन हो रहा था जो आत्मिक पतन हो रहा था उस उत्थान के लिए एक आवतार के रूप में युग पुरोधा के रूप में परमपुज स्वामी जी महराज परमपुज आचार श्री का जो अखंड प्रचंड पुर्शार्थ है जो उनका तप है जिनके छट्रचाया में आचारी कुलम, वैदिक गुरुकुलम, वैदिक कन्या गुरुकुलम, पतंजली गुरुकुलम और उसकी छोटी शाखा बाल गुरुकुलम जो बहुत ही कम समय में बहुत कुछ अरजित करके पूरी दुनिया को चमित्कित किया है, पूरी दुनिया को हरशित किया है, पूरी दुनिया को अपनी और आकरशित किया है जिन महापुर्शों के सानिद्ध को लोग लालाईत रहते हैं जिनके दर्शनों के लिए लोग टक-टकी बांध करके देखते रहते हैं ये हम सब का सौभाग्य है आचारे कुलम और सभी हमारे जो सिक्षन संस्थान है चाहे पतंजली विश्वी द्यालाय हो चाहे आयर्वेत कॉलेज हो और आज इस सभागार में गुरुपर्व में सभी पधारे हुए गणमाने हमारे अतिथिगण अभिभावगण उनको मैं हिरदय की गहराईयों से हारदिक साधुवाद देता हूँ धन्यवाद देता हूँ जिन्होंने परंपुझ महराश्री के सपनों को साकार करने के लिए इस माभारती की सच्ची आरती के लिए अपने नव निहालों को तब की भट्टी में समर्पित किया है और जो तपता है वही कुंदन बनता है जो गुरु आचार की छेनी हतोड़ी की चोट खाता है वही वास्ताव में शिव बन जाता है और उसकी पूजा चारोर होती है गुरु कुमार शिख कुम्ब है गड़ी गड़ी काटे खोट अन्ता हात पसार दे बाहर मारे चोट तो हमको ऐसे समर्थ गुरु मिले हैं जो हमारी कुछ सित विचार धाराएं जो वासनाएं जन्म जन्मांतरों से हमारे अंदर होती है हमारे अंदर जो कुसंसकार होते है उनको निर्मल कर देता है पावन कर देता है कुंदन बना देता है चंदन बना देता है तो हम उस गुरु का वंदन करने गुरु पूर्णिमा के अवसर पर यहां सभी अभीभावा के रूप में माता-पिता के रूप में आई हुए हैं और याद रखें, आप ऐसे माता-पिता हैं, जो केवल इतिहास पढ़ने वाले नहीं इतिहास गढने वाले माता-पिता होंगे आपको गवरव होगा, और अभी है कि वो पूरी दुनिया के लोगों के लिए अप्राप्पी चीज है जो अप्राप्पी जान है वेद जान, शास्त्रों का जान, आत्मिक जान वो सब यहां पर गुरुजनों के आशिरवाद से मिल रहा है चारित्रिक उत्थान हो रहा है, शारिरिक उत्थान हो रहा है हर प्रकार से आपके बेटा और बेटियों का जो नव निर्माण हो रहा है वहां आपके लिए आपके वंस कुल खांदान के लिए बड़े गौरों की बात है आपने विगतिन देखा हमारे बाल गुर कुलम की माताएं छोटे छोटे बच्चों की माताएं भी वेदों की रिचाएं बोल रही है परमपुजे गुरुजी का आगमर हो गया हमारे लिए सवभा की बात एक बार सभी अपने स्थान में खड़े हो जाएंगे और गुरुवर का अभिवादन करेंगे ओ शिरी गुरु भ्योर नमहा तो गुरुवों का गुरुत्व गुरुवों का आकर्षण हमको महान बनाता है गुरुवों के जान से हम अपने जीवन को महान बनाते हैं और जिनका जीवन महान बन जाता है उन्हीं के कारण ये जहान भी महान बन जाता है तो हम सब सौभाग शाली हैं आपने आचारे कुलम के बच्चों की प्रस्तुतियां देखी प्रस्तुतियां बहुत ही अभी ये दो दो तीन तीन महीने ही इनको यहाँ पर प्रवेश लिए हुए हैं लेकिन उनकी प्रस्तुतियां उनका जो साजों समान उनकी वाड़ी और उनकी जो आपने देखी भाव भंगिमाएं वास्तों में उनके लिए एक बार जोरदार करतलद होनी करेंगे हमारे आचारी कुलम के बच्चों के लिए परमपुज आचारी सिरी भी हमारे बीच में आएंगे परमपुज महराश शिरी का विशेस आशिरवाद हमको मिलता ही रहता है और उनकी जो सद प्रेणा हैं हमारे साथ हैं तो परम पुज आचार सिर्य भी आने वाले हैं, मैं भी अपनी और से वैदिक गुरुकुलम, वैदिक कन्या गुरुकुलम की और से, सभी पुज सन्यासियों की और से, पुजा साधवी बहनों की और से, आप सब को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूँ, साधवाद देता ह है और ना कोई रानी ना राजपरिवार और ना कोई अवतार ये कहानी ये दास्ता मेरी और आपकी है ये कहानी हम सब की है इस नाटे पस्चिती द्वारा हम ये दिखाने का प्रियास कर रहे हैं मिकाले की शिक्षपतीती को त्याग कर आधुनिक एवं वैदिक शिक्षपतीत का मिलन एक बच्चे एबन पूर्ण समाज के सरवांगें विकास में किस प्रकार सायक है तो लीजिए प्रस्तुत है व्यादिक शिक्षा हमारा गौराव अरे पता है तुमें भारति सिक्षा विवस्ता में नया बोर्ड खुले वाला है अच्छा जी कौन सा बोर्ड भारति सिक्षा बोर्ड जिसमें बैदिक सिक्षा को भी पाटे करम में सामिल किया गया है अब हमारे बच्चे आधनिक सिक्षा के साथ बैदिक ज्यान को प्राप् बहुता हुआ जैसा आप सबको जयात है भारती सिच्छा का पुना आगमन हो चुका है अब आप सभी भारत के गौरों में इतिहास को जान पाएंगे साथी साथ वेदुप निशद रुपी महान ब्रंतों का भी अध्यान कर सकेंगे सच मुझ कितनी उची भाषशयली कितनी उची परंपरा है हमारी वेदों के ज्यान से युक्त यह हमारी व्यदिक संस्कृती हम भारत वासियों के संस्कार को दर्शाती है यह गरुकुल अबस्था इतनी महान है कि इसने मर्यादा प्रुशतम श्री राम को तयार किया महराशी मरेशी दयान श्रस्वति जैसे महान सन्यासी का निर्मान किया हर भारत वासियों को हमारी शिक्षावस्ता पर उपर गर्व होना चाहिए किन्तु मिकाले शिक्षावस्ता का नुसरन करके हम किस प्रकार गलत ज्यान का शिकार हो रहे हैं उसको देखते हैं अब हाँ तो बच्चे लिखो हर दिन हमें सुबह उठकर आसन प्राणायाम करना चाहिए मास्टर जी सो गए क्या हाँ क्या हाँ क्या हुआ बोलो पर मास्टर जी आज तक तो हमारे विद्धाले में ऐसा कुछ हुआ ही नहीं हाँ कुछ भी नहीं हुआ अरे यह सब कहने की बाते हैं सुबह सुबह दो मस्त सोना चाहिए अब तुम राद बर जागोगे तो पढ़ाई के मामले में तो सुबह नीत तो पूरी करोगे न तो फिर ऐसा करने को क्यों बोला गया है हाँ, सही बात, ये क्यूं कहा गया है? अरे ये सब किताबी ज्यान है, रटा मारो और पास हो जाओ, अनुसरन करने की क्या जरूर्द है? गुरुजी, हर दिन क्या भ्रह्मवेला में योगा अभ्यास करना अवश्ख है? हाँ चारे जी क्यों जरूरी है क्यों जरूरी है अवश्य क्योंकि योगा भ्यास करने से सरीर बल्वान तथा मन प्रसंद रहता है और साथी साथ बुद्धी का विकास होता है धन्यवाद गुरू जी और पासचाति संस्क्रति को अपनाने का असर अरे ब्रो हैपी बड़ दे हैपी बड़ भाई अब तो पार्टी बनती है क्यों दोस्तो हाँ बाई चल सेलिब्रेट करते हैं यह देख चीप्स और कॉल्डिंग्स मज़ा है गाज तो हाँ हाँ चलो चलो मैंने ना होटल में रूम बुक किया है वहीं पर होगी हमारी पार्ट स्वस्तीन इंतरो प्रुद्धर्स्टर्वाहा श्वस्तीन फूसाइड़ ना ही तो प्रुद्धर्ष्रावाहा श्वस्तीन हूशाप्ण। विश्व वेदाहा स्वस्तीनस्ताक्षर्यो फारिष्टनेमी स्वस्तीनो ब्रुहस्वतिर्ददातू अरे बेटा आज ब्रक्षार ओपन कुछ खास है क्या अरे प्रणामता हुजी हाँ आज मेरा जनम दिन है तो उसमें तो लोग पाटी करते हैं दोस्तों के साथ घूमने जाते हैं इंजॉय करते हैं तो तुम व्रक्षार ओपन क्यों कर रहे हो हाँ आपने सही बोला परन्तु मैं थोड़ा भिन्ने सोच रखता हूं अब देखिए यह व्रक्ष अभी छोटा है जब बड़ा होगा तो हमें फल देगा भूल देगा राह चलते पतिक को छाया देगा और जब भी मैं किसी को इस व्रक्ष की प्रसंसा करता हुआ सोचा जनम दिन है तो कुछ बबस्त्र दान कर दें ये भी तो अपने ही है अपनों से आसिरवाधी मिल जाएगा वह वेटा वह अत्ति उतम सोच तुम्हारे जैसा सोच भारत के हर युवा का हो जाए तो भारत फिर से 20 सुगुरु बन जाए कितनी उची सोच कितने सुंदर विचार साथ में इतना अच्छा वहवार ये सोच ये विचार ये वहवार हमारी महान वैदिक शिक्षा की बदिती के वज़े से ही देन है तो चलिए अब देखते हैं आगे मस्त ब्रो तू बता हाई दहिया कोई मर गया है क्या हाई हाई क्यू कर रहे हो अरे नहीं अंटी ये फैशन है आप क्या समझोगे ओहो अच्छा बेटा में तुम्हारे ले कुछ कपड़े लाई थी देखा तेरा पैंट फटा हुआ है कहा अंटी अरे ये ये दिखने ही रहा तुझे अरे ये स्टाइल है अंटी हे भगवान फटा पैंट कौन से स्टाइल है भाई ओम प्रणाम भ्रादा जी आप कैसे हैं कुशल मंगल हूँ आप बताईए वाव वाव मेरा लल्ला कितना संसकारी है किसी की नजर न लग जाए सच मुझे मुझे गर्व है अपने बेटे पर आपका वहवार आपका परिचे है आपका रहन सहन आपका परिचे है आपका चलना फिरना बैठना उठना आपका परिचे है ये सब आपके संस्कारों को दर्शाता है और जो की व्यदिक शिक्षा से सोता ही प्राप्त होते हैं अब प्रस्तिती के अंतिम भाकी और जाने का समय हो गया है तो चलिए चलते हैं अब इस नाटक के अंतिम द्रिश्य में हम यह दर्शाने का प्रयत्न कर रहे हैं कि मैकाले शिक्षा विवस्था में शिक्षित छात्र और वैदिक शिक्षा विवस्था में शिक्षित छात्र बड़े होने पर अपने माता पिता के साथ कैसा आश्रन करते हैं तथा उनके पु सिक्षा संस्कार माता पिता ने समय न दिया न दिये सिक्षा संस्कार बेटा बन गया बड़ा आफसर बेटा बन गया बड़ा आफसर माता पिता को छोड़ना पड़ा घरबार छोड़ना पड़ा घरबार बेटा मेरी दवाई कहां रखी है बहु मेरा चस्मा कहां रख दिया अरे बुढ़े बुढ़िया ना खुद से जी सकते हैं ना हमें जीने देंगे इन्हें घर आने दो बात तो करनी पड़ेगी सुनते हो मैं कह रही हूँ अम मुझसे नहीं होगा इनका कुछ इलाज करो पर वो तो मम्मी पापा है उफ कह रही हूँ मैं या तो इन्हें चुनलो या फिर मुझे मैं नहीं रह सकती है अरे नहीं नहीं रुको मैं कुछ सोचता हूँ अरे मम्मी पापा आप लोग यहीं रुको मैं अभी आता हूँ हाँ बेटा तू जा पर जल्दे आना हम यहीं रुकेंगे छोड़ गया बेटा उस माँ बाप को छोड़ गया बेटा उस माँ बाप को जिसने सीचे उसकी काया आसू आखो से बहते गये पर वो लोट करना आया अरे पापा दादा दिकाना है अरे बेटा वो यहीं रहेंगे तुम चलो यहाँ से क्यों बुड़े हैं इसलिए तो क्या बुड़े होने पर मैं भी आपको यहीं छोड़ जाओंगा न क्या नहीं बेटा यह हमारी मजबूरी है तुम ऐसा कभी मत करना पर क्यों पापा इतने सवाल नहीं करते हैं चलो यहाँ से अरे बेटा माता पिता कास नह मिला शिक्षा से मिला संसकार आदर्स हुए उनके बेटे पूजदा है उने सारा संसार पूजदा है उने सारा संसार अरे बेटा वो पानी की बोदल देना उठा कि जरा अरे दादा जी परिशान क्यों करते हो देख नहीं रहे हो मैं काम कर रहा हूँ बाद बाद पे ये दो वो दो बेटा यह तुम्हारे दादा जी है तुम्हारे पूजणिये हैं उनसे हमेशा बिनम्रता पुर्वक बात करना हाँ हाँ बेटा जो प्री है और बड़े होते हैं उनसे कभी उची आवाज में बात नहीं करना चाहिए चलो माफ ही मांगो गल्ती हो गए दादा जी किरप्या चोटा समझ के माफ कर दे कोई बात नहीं बेटा तुम समझ गए न हमारे लिए इतना ही बहुत है क्यों एक पुत्र अपने भूडे माता पिता को बेसारा छोड़ देता है क्यों एक बहु अपने साथ सबसूर के साथ रहना नहीं चाहती क्यों बच्चे अपने दादादियों की परवा नहीं करते ये प्रशन हमें सोचने पर मजबूर करते हैं अब हमें साथ मिलकर खुद ही निश्य करना होगा हमारी अपनी संस्कृती ये विदेशी संस्कृती हमारी अपनी भाषा ये पराई भाषा वैदिक शिक्षा ये मैकाले शिक्षा स्वतंद्रता या पराधी निता उत्तिस जागरत प्रापे वनानी भोदता उठो जागो और सत्य को पैचानो धन्यवाद ओम तो देखा आप सबने किस प्रकार भारतिय शिक्ष्य व्यवस्ता मैकाले की शिक्ष्य व्यवस्ता से उत्तम है भारत से अंग्रेश 12 सल पहले जा चुक है लेकिन जो शिक्ष्य व्यवस्ता छोड़ कर गया है वो आज भी हमें गुलामी की रहा दिखाते उसी जगा पर बैदिक शिक्ष्य व्यवस्ता कितना हमारा सरवांगिन विकास करने में सहयक है तो चलिए इस गुरुपुर्णिया के सुभ अफसरबर गुरुचरणों को बंदन करते हुए हम ये शपत ग्रहन करे कि भारत में पुना बैदिक शिक्षा को इस्तापित करेंगे और गुरुकुल व्यवस्ता को इस्तापित करते हुए भारत को एक नया दिशा के भारत को बिश्वगुरु बनाएंगे मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की ओप